सो, इस वीडियो में फ्रेंड्स हम प्राइवेट कॉलेज की जो है ना लिस्ट देखने वाले हैं, मतलब कि जो एस से जो है ना एफिलिएटेड है, रिकॉग्नाइज है, जिसमें अगर आप एडमिशन लेंगे तो आपको कोई भी प्रॉब्लम नहीं होगी। मतलब कि जैसे होता है ना कि क्या इसकी वैल्यू है या नहीं है, तो इस वीडियो में मतलब कि जो मैं आपको कॉलेज लिस्ट दिखाऊंगा जो एस के द्वारा जारी किया गया है प्रोस्पेक्टस, उसमें जो है ना लगभग 26 कॉलेज का जो है यहाँ पे 25 कॉलेज जो है यहाँ पे मेंशन किया गया है। तो ये कॉलेज बहुत सारे स्टूडेंट के माइंड में पता है क्या आता है उन्हें, और कमेंट बॉक्स में भी वो पूछते हैं, वो पूछते हैं कि सर एप्लीकेशन फॉर्म जब हम फिल करेंगे तो प्राइवेट कॉलेज के लिए क्या हमें अलग से फॉर्म फिल करना होगा एंड गवर्नमेंट कॉलेज के लिए क्या हमें अलग से फॉर्म फिल करना होगा। तो ऐसा नहीं है। देखिए कैसे फिल फॉर्म करना होगा आपको। मैं अभी जो है ऑफिशियल वेबसाइट में आपको बता दूंगा किस पर जाकर जो है ऑनलाइन एप्लीकेशन फॉर्म फिल करना है जब फॉर्म जो है रिलीज होंगे। पहले आप ये समझ लीजिए, जैसे फॉर्म निकलता है ना तो आपको जब एप्लीकेशन फॉर्म फिल करेंगे तो आपको जो है ऑप्शन आएगा, उसमें गवर्नमेंट कॉलेज फिल करने के भी ऑप्शन आएंगे एंड प्राइवेट कॉलेज फॉर्म मतलब कि प्राइवेट कॉलेज को भी फिल करने के ऑप्शन आएंगे। तो उसमें क्या करना है ना, आपको सिलेक्ट करना है। जैसे कि मान लीजिए ये प्राइवेट कॉलेज की लिस्ट है, अब इसमें देखिए जो आपके पास में कॉलेज है, ठीक है, जो आपके पास में, तो इसमें से पाँच से छः कॉलेज आप फिल कर सकते हैं। इसमें ओनली फॉर गर्ल्स के लिए भी है एंड गर्ल्स एंड बॉयज़ दोनों के लिए भी है, मतलब कि उसमें पढ़ सकते हैं। तो आप जो है जो पास में आपके कॉलेज है लगभग पाँच से दस कॉलेज आप प्राइवेट भी फिल कर सकते हैं एंड गवर्नमेंट भी फिल कर सकते हैं। तो ऑप्शन आएगा, एप्लीकेशन फॉर्म ओनली आपको वन ही फिल करना है, ठीक है, एक ही फॉर्म फिल करेंगे और उसमें ऑप्शन आएगा, तो कॉलेज आप जितना भी आपके अकॉर्डिंग है आप जितना भी कॉलेज फिल कर सकते हैं, ठीक है। और ये गवर्नमेंट कॉलेज है तो गवर्नमेंट कॉलेज सारे भी फिल कर सकते हैं आप अपने मार्क्स के अकॉर्डिंग आप समझ सकते हैं। जैसा मैंने आपको बताया है कि अगर आपके जो है 85% से कम मार्क्स है तो सभी बच्चे जो है प्राइवेट कॉलेज भी फिल करें। अगर आप चाहते हैं कि अगर आपका गवर्नमेंट कॉलेज में मान लीजिए मार्क्स कम होने की वजह से एडमिशन नहीं हो पाता है तो प्राइवेट कॉलेज में फिल कर दीजिए। अगर आप चाहते हैं कि प्राइवेट कॉलेज में मेरा एडमिशन हो जाए अगर गवर्नमेंट में नहीं हो पाता है तो, ठीक है। अब ऑफिशियल वेबसाइट हम देख लेते हैं। क्योंकि फ्रेंड्स स्टूडेंट गलती क्या करते हैं ना, उन्हें लगता है कि मान लीजिए किसी स्टूडेंट जनरल कैटेगरी से उनके 90% मार्क्स है, वो प्रीवियस ईयर जो है ना 92 कट ऑफ गई थी, मतलब वे स्टूडेंट जिनके 92% मार्क्स थे 92 93 गई थी, ठीक है। ये दो हज़ार, दो हज़ार जो है उन्नीस में गया था 90% जनरल कैटेगरी की और 2021 में 93 कट ऑफ गई थी। तो बहुत सारे स्टूडेंट को लगता है कि मेरा, मैं जनरल कैटेगरी से हूँ, मेरा 90 है तो मेरा गवर्नमेंट कॉलेज में एडमिशन हो जाएगा, इसलिए मैं प्राइवेट कॉलेज नहीं फील करता हूँ। और बाद में उन्हें रियलाइज होता है जब उनका गवर्नमेंट कॉलेज में नाम नहीं आता है तो उसे, उसे बाद में रियलाइज होता है कि यार मुझे प्राइवेट कॉलेज से कर लेना चाहिए था, मैंने फालतू में ओनली गवर्नमेंट कॉलेज फील किए। तो इसी सिचुएशन में मैं आपको ये बता रहा हूँ, इसका बेनिफिट ये होगा अगर आप प्राइवेट कॉलेज भी साथ में फील करते हैं तो आपका जो है अगर गवर्नमेंट में एडमिशन नहीं हो पाता है तो प्राइवेट में नाम आ जाएगा। तो ये है कि आपका सत्तर हज़ार रुपये लगभग फीस है, सत्तर से पचहत्तर हज़ार, तो आप पे कर सकते हैं। टू ईयर में एक साथ फीस नहीं पे करना आपको।
आप जो है मंथली क्वार्टरली आप जो इंस्टॉलमेंट में पे करते हैं। और ये जो भी कॉलेज आपको अलॉट होंगे ये आपके मार्क्स के बेसिस पे होंगे। ऐसा नहीं है कि मान लीजिए मेरिट आपका निकलेगा, आपका रैंक होगा, देन उसके बाद आपके मार्क्स के बेस पे जो है आपको कॉलेज जो है अलॉट किया जाएगा। मतलब कि मान लीजिए वे स्टूडेंट मान लीजिए आपके 92 है, ठीक है, तो 92 पे अगर मान लीजिए आपका गवर्नमेंट कॉलेज अलॉट हो जाता है, एटी फाइव, 85 से अगर जिन स्टूडेंट के अबव है जो एस सी एस टी कैटेगरी से है तो उनका 90% चांस है गवर्नमेंट कॉलेज में एडमिशन होने के, ठीक है। तो मार्क्स के बेसिस पे होते हैं और इसमें 1040 सीटें हैं गवर्नमेंट के एंड लगभग पच्चीस सौ के आसपास जो है प्राइवेट कॉलेज में सीटें हैं। तो मार्क्स के बेसिस पे आपको अलॉट होंगे कॉलेज। मान लीजिए आपके ज़्यादा मार्क्स है तो फिर आपका गवर्नमेंट कॉलेज अलॉट होगा, कम वाले मार्क्स स्टूडेंट का प्राइवेट कॉलेज अलॉट होंगे, प्राइवेट कॉलेज मिलेंगे। तो हम देख लेते हैं किस वेबसाइट पे जो है एप्लीकेशन फॉर्म आपका आएगा, ठीक है। तो यहाँ पे जो है S C R T Delhi admission आपको सर्च करना है, देन इसके बाद स्क्रॉल डाउन करेंगे तो ये फर्स्ट जो साइड आएगी इसी पे जो है आपको ऑनलाइन एप्लीकेशन फॉर्म फिल करना। और एक बार और आप समझ लीजिए गवर्नमेंट एंड प्राइवेट कॉलेज के एक ही फॉर्म फिल होंगे, मार्क्स के बेसिस पे आपको कॉलेज अलॉट होंगे। ये है ऑफिशियल साइट, यहाँ पे जब भी फॉर्म मतलब कि रिलीज होते हैं तो यहाँ पे जो नोटिफिकेशन आ जाएगा। जैसा कि यहाँ पे आप देख रहे हैं अभी एडमिशन जो है वो बंद हो चुका है। तो जून जुलाई में जैसे ही आपका जो है ना ट्वेल्थ क्लास का सीबीएसई का रिजल्ट आएगा वैसे ही जो एडमिशन स्टार्ट हो जाता है एक से दो दिन में, क्योंकि उसी को ध्यान में रख के जो है एससीईआरटी दिल्ली जो है दिल्ली में डीएलएड का एडमिशन स्टार्ट करता है, सो डेट वे स्टूडेंट जिन्होंने ट्वेल्थ पास किया है इसी ईयर तो वो भी एडमिशन ले सके। So thank you, next video मिलते हैं। जो स्टूडेंट नए हैं वो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा।